नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रतन केक उठता है और वीडियो में हम बात करेंगे वाट इस दसीक्रेट ओप हैपीनेस खुश रहने का राज क्या है दोस्तों अक्सर क्या होता है कि हम अपने जीवन में चाहे हमारे पास कितना भी क्यों ना हो लेकिन खुश नहीं होते किसी ना किसी बज़े से उपने जीवन में किसी ना किसी घटना और किसी कारण को पकड़ के बैठ जाते हैं और उसको बज़े से दुखी बने रहता है एक घटना बज़े करता हूं दोस्तों एक बार चार्ली चैपलिन एक समहरों में उनको चीफ गे उस समहरों उस फंक्षन में भी उनको रिक्वेस्ट की गई कि सब कुछ जोग सुनाई चार्ली चैपलिन ने सारे लोगों को एक जोग सुनाया जब जोग सुनाया तो खूब तालिया वधी खूब हसी आई लोगों को खूब लोगों ने खड़े हो के स्टेंडिंग के सार्शर नहीं था फि which अम तो मुष्क्र से दौ-्टी चार लोगों को है क्थिन लोगों ने टालिया और चौती बार बही जोग से मौनिन ने फिर से सुनाइड इस बार पूरे souven помने किसी ने किसी को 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 खुशी हुई तो चार्लिश अपनी लोगों उसे पूछा कि जब आप मेरे एक जोग पर सेम जोग पर बारबर हस नहीं सकते हो बारबर ताली नहीं बजा सकते हो तो एक ही दुख को बकड़ कर बारबर रो कैसे सकते हो कभी सोचें दोस्त हम सब क्या करते हैं एक ही चीज पर बारवर हस नहीं सकते हैं तो एक ही घटना एक ही कारण की कारण बारवर दुखी क्यों रहते हैं बारवर रोते क्यों रहते हैं उसको पकड़ के क्यों बैट जाते हैं दोस्तो अक्सर होता क्या है दोस्तो कि हम ग्लास का आदा खाली हिस्सा देखते हैं आता भरा हिसानी भगवान ने सब को कुछ ना कुछ दिया होता है अगर आप अपने जीवन में सुखी रहना चाहते हैं खुश रहना चाहते हैं कि अब सब्सक्राइब दोस्कों अब से ग्जाम्पल समझें एक ग्लास पानी का आपको हाथ में पकड़ा दिया जाए एक मिनट तक आपसे कहा जाए कि एगंटे पकड़े रहो तो हो सकता है इक घंटे तक पकड़े रहो यहाथ में आजाए कि एक दिन आठ घंटे दस घंटे लगातार पकड़के बैठे रहो दोस्तों तो आपकी उंगलियां अकड़ जाएंगी आपके हाथ में जक्रन आ जाएगी आपकी कंदे में दर्ध होना सुरू हो जाएगा दोस्तों ग्लास भी है पानी भी उतना ही है आप भी वही है लेकिन तकलीफ दर्ध का जो अंतर है उस समय के हिजाप से है यानि आपने थोड़ी देर पकड़ा आपको कम तकलीफ हुई आपने जादा समय पकड़ा आपको जादा तकलीफ होई वही चीज है दुख है संगर्स है तकलीफ है कटनाईया है उनको ठीक है हर बेक्ती के होगी आपको ज्यादा तकलीफ ज्यादा दुख सामना करना पड़ेगा तो दोस्तों बड़ा आसान है खुश रहने के राज बहुत सिंपल है दो चीज़ें आप कीजिए एक अपने से नीचे वाले को देखिए अपने से नीचे वाले को देखने का मतलब अगर आपके पास का के पास ब्रबेकती से जाधा है क्योंकि हमारे थुख्रो का सबसे बड़ा कारण हमें नहीं को देखिए ऊसके अननन लेने की कोशिई करिए ना कि आपप नहीं है उसके चकर में जो आपके पास है उसका अननन्द लेने जो अच्छा लगता है आपको जो काम करने में खुशी मिलती है आप वो काम करना शुरू करिए अगर आप ये दो चीज़े करेंगे दोस्तों तो आपके जीवन में जो खुशी है उनका कभी समाप्त नहीं होंगी खुशियां ही खुशियां होंगी सीक्रेट ओफ हैपिनेस कहीं और नहीं है दोस्तों आपके खुश के पास है अपने से नीचे बाले को देखना सुन कर दीजिए जो आपके पास है उसमें संतुस्त रहिए और जो काम में आपको खुशी मिलती है आपको आनंद मिलता है वो काम करिए देखिए आपके सारे दु जोष्टों के शयर करें और सेर करने के बाद चैनलल को ब बटन न भूलें और थी नमस्कार